नमस्कार दोस्तों, वेलकम टो आसे अस्टोलोजी, मैं नीतु सिंग दोस्तों मुझसे चुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए साथी बला आइकोन को दबाना बिल्कुल भी मत भूले जिससे की वीडियो की अपडेट आप सभी लोगों तक पहुंचती रहे किया आप भी चाहते हैं कि आपके घर में कभी भी धन की कमी न हो और ऐसा कौनसा इंसान ने जो नहीं चाहता कि इसके घर में धन की कमी न हो ठीक है धन होना चाहिए लेकि धन के पीछे पागल नहीं होना चाहिए, बहुत लोग पागल होते हैं कि धन को पाने के लिए कुछ हर हद पार कर जाते हैं, या तक कि दूसरे का भी हिस्सा मानने की कोशिश करते हैं, दूसरे का भी हक लेने की कोशिश करते हैं, वैसा धन मेरे ख्यासे तो किसी भी काम का नहीं है अगर आप चाते हैं कि आपके घर में धन्धान की कमी नहीं हो आपके जरूरते पूरी होती रहें आपके कामों में रुकावटे ना आए तो कौन सा उपाय करें कि जिस्ते की कभी भी धन्धान की आपके घर से कमी नहीं हो चलिए जानते है सूरे रेके ठीक समय किसी बहुत पुराने बरगत की जटा में हल्दी की गांठ एक लगाया है आपको क्या करना है कोई भी आपके घर के आसपास या जहां भी आप जानते हो कोई बरगत का पुराना पेड़ हो और उसमें जटा निकल रही हो उसमें आपको हल्दी की एक आठ बाधानी है इस उपाय को करते समय आपको कोई टोके ना इस चीज का आपको ध्यान देना नहीं किसी को आपको बता के जाना है कुछ दिरों में चमतकार दिखाई देने लगेंगे जब धन लाव की प्राप्ती होना शुरू हो जाएगा उस हल्दी की गठान को छोड़ कर अपने घर की तिजोरी में लाल कपड़े में बान कर रख दे ठीक है जब भी आप लेकर आएं उसे तो अपने घर की तिजोडी में लाल कप्रे में आपको बान के रख देनी है ऐसा करने से आपके जीवन में कभी भी धन धाने की कमी नहीं होगी आपके जीवन में धन की बढ़ोतरी होती चली जाएगी दोस्तों अगर आपको वीडियो मेरी पसंद आई वीडियो लाइक करें शियर करें उसे जुड़ने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें फिर मिलेंगे जय माता दी